हेलो एवरीवन, मेरा नाम अनुज कुमार सिंह है। शायद आप फर्स्ट टाइम मेरे से इंटरेक्ट हो रहे हो। बाकी दिल्ली यूनिवर्सिटी के या अदर यूनिवर्सिटी के मैक्सिमम बच्चे मुझसे पढ़ रहे हैं कहीं ना कहीं, या कुछ टॉपिक्स पढ़ रहे हो या फिर पूरा syllabus पढ़ रहे हो। मेरा एक्सपर्टीज कॉलेज के फील्ड में पिछले 12 साल से है। 12 साल से मैं कॉलेज के स्टूडेंट को पढ़ा रहा हूँ और उसके अंदर सब्जेक्ट्स जो है स्पेशली मैं अकाउंटिंग सेक्शन को मेनली मैं फोकस करता हूँ। हमारे इस चैनल पे सारे के सारे फैकल्टी लगभग मिल जाते हैं, मैक्सिमम सब्जेक्ट्स को कवर करने की हम कोशिश भी कर रहे हैं। तो चलिए आज मैं बात करने वाला हूं, जैसे मैंने बोला मेरा COUR सब्जेक्ट ये है, तो financial accounting, इसके बारे में हम क्या-क्या देखेंगे सर? इसके बारे में हम देखेंगे कि हर चैप्टर कितने नंबर का आएगा, यूनिट वाइज वेटेज। जिन बच्चों ने एडमिशन ले लिया उन्हें पढ़ना है तो पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए सर हम बात करते हैं सर सबसे पहले यूनिट वाइज क्या-क्या वेटेज है आपका, कितने यूनिट होने वाले हैं एफए के अंदर। तो सर यहाँ पे अगर मैं एफए की यूनिट की बात करूं तो यहाँ टोटल हमारे 5 यूनिट है, unit 1, 2, 3, 4 and 5। Total कितने यूनिट हो गए सर? 5 यूनिट हो गए। इस 5 यूनिट में पहला यूनिट 15 नंबर का है, that is ये आपका थ्योरी का यूनिट है, प्रॉपर थ्योरी है, कंप्लीटली थ्योरी है। ये यूनिट आपका बेस्ड है टोटली 11th के थ्योरी के ऊपर, लगभग उससे थोड़ा एडवांस मान लो बस। सर यूनिट नंबर 2 प्रैक्टिकल है 20 नंबर का, यूनिट नंबर 3 भी प्रैक्टिकल है 20 नंबर का, यूनिट नंबर 4 जो है ये 25 नंबर का आपका टोटल आता है। तो सबसे महंगा यूनिट नंबर 4 है और unit number 5 computer accounting system है, यानी कंप्यूटर से रिलेटेड पूछा जाएगा, टैली क्या होता है, कंप्यूटर में क्या सॉफ्टवेयर यूज होते हैं, इस तरीके से आपका रेगुलर कॉलेज वाले बच्चों का तो प्रैक्टिकल ट्रेनिंग होगा, sol वाले बच्चों से पूछा जाएगा, इंटरनल असाइनमेंट में पूछ लिया जाएगा, एनसी वेब वालों का भी इसी तरीके से क्वेश्चन पेपर पे आने वाला है। तो टोटल मिला के हमारे कितने यूनिट होने वाले हैं एफए के अंदर? 5 यूनिट। इसके अंदर हम आगे और डिटेल में पढ़ें कि सर फर्स्ट यूनिट में क्या-क्या पढ़ना है, क्योंकि syllabus जो गिवन है du का उसमें थोड़ा सा मेस्डअप है, बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं। तो यूनिट नंबर 1 में क्या पढ़ना है, जैसे कि मैंने बताया कि यूनिट नंबर 1 कितने नंबर का है सर, ये हमारा है टोटल 15 नंबर का यूनिट और सिंपल थ्योरी का यूनिट होने वाला है। इसमें सर हम पढ़ते हैं क्या-क्या, जैसे आपने 11वीं क्लास में पढ़ा होगा characteristic of accounting, advantage of accounting, function, advantage, limitation, यही चीजें। अकाउंटिंग क्या है, उसके एडवांटेज डिसएडवांटेज, चैप्टर नंबर 1 आपने पढ़ा होगा, सेम एज इट इज है। इसके बाद ब्रांचेस ऑफ अकाउंटिंग आपके कौन-कौन से होते हैं, basis of accounting, accrual basis accounting है, कैश बेसिस अकाउंटिंग है, ये है हमारा। कैपिटल एक्सपेंडिचर, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ये भी थ्योरी है कि what is the capital expenditure, revenue expenditure. इसके बाद अकाउंटिंग प्रिंसिपल जैसे मनी मेजरमेंट आपने पढ़ा था, कंजर्वेटिव प्रिंसिपल पढ़ा था, बिजनेस एंटिटी पढ़ा था, फुल डिस्क्लोजर पढ़ा था। इसके बाद सर क्या है, इसके अंदर गैप है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स क्या होता है, आईएफआरएस क्या होता है, ये सारी चीजें और ट्रायल बैलेंस। यानी ये जो यूनिट बनाया गया है ना बेसिकली, क्योंकि bcom के बच्चे जो होते हैं, जो bcom करता है, जरूरी नहीं है कि उसने ट्वेल्थ तक अकाउंट्स पढ़ा हो, जरूरी नहीं है कि उन्होंने ट्वेल्थ पढ़ा हो। आर्ट्स वाला स्टूडेंट भी bcom कर लेता है कई बार आके, और लगता है कि भैया आर्ट्स के अंदर फ्यूचर इतना मेरा नहीं चल पा रहा तो मैं आगे कर लेता हूँ। साइंस वाला बच्चा मैक्सिमम, बहुत बच्चे जिनको कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलते तो bcom कर लेते हैं। तो पहला जो bcom, जो बच्चे ग्यारहवीं और बारहवीं के अंदर, जो ट्वेल्थ के अंदर कॉमर्स से थे, उन बच्चों के लिए ये यूनिट एक दिन का काम है। ये पूरा यूनिट, इस यूनिट में ऐसा कुछ नहीं है, सारा का सारा ग्यारहवीं में। ये उनके लिए ये यूनिट बनाया जाता है जो बच्चे ग्यारहवीं और बारहवीं के अंदर कोर्स में नहीं थे, उनका अदर स्ट्रीम था, ठीक है। तो पहले यूनिट में आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है, थ्योरेटिकल है, अच्छे से हो जाएगा। मैं पूरा थ्योरी आपको कराऊंगा इसके अंदर, टॉपिक वाइज डिटेल में सारे डिस्कशन करेंगे। सर आ जाते हैं unit number two. Sir unit number two बीस नंबर का है, यूनिट नंबर टू बीस नंबर का है, ट्वेंटी मार्क्स का है यूनिट नंबर टू। और ट्वेंटी मार्क्स का इसमें क्या क्या चैप्टर है, एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है इस यूनिट के अंदर, A S nine revenue recognition, के हम कब अपने इनकम को बिजनेस का इनकम मान लेंगे। इसके बाद है एक sir property plant and equipment. इसका मतलब सर सिंपल सी बात करें तो ये डेप्रीशिएशन चैप्टर आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा होगा, उससे वो है और उसका एडवांस है इसके अंदर, प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन और चेंज मेथड भी इसके अंदर है। आगे क्या कहता है जो कि डेप्रीशिएशन से रिलेटेड बात करेगा, accounting for intangible assets A S twenty six, ये भी आपका। अब इसकी बात करूं तो सर ये चैप्टर थ्योरी होने वाला है इसके अंदर, और ये चैप्टर भी थ्योरी होने वाला है। तो चैप्टर नहीं है बेसिकली, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है जो कि बताया जाता है। इसमें पांच पांच नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हाँ सर, इसमें से आपका पंद्रह नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका डेप्रीशिएशन वाले चैप्टर में से। तो इस तरीके से आपका रहता है ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन। अब हो ऑप्शन में भी आएंगे, क्योंकि आप बोलोगे सर पंद्रह का ये हो गया, पांच का ये हो गया, पांच का ये हो गया, और सर ये भी दस नंबर का पूछा जाता है आपका, तो सर बहुत हो गए। तो अगर बीस नंबर का ये है तो आपका चालीस नंबर का पेपर में रिफ्लेक्ट होगा। आपके टोटल सवाल पांच आते हैं पेपर में, बस पांच, और पांच पहले क्वेश्चन उसके ऑप्शन में और में। तो एक तरीके से देखा जाए यूनिट वन का पंद्रह नंबर का आ गया, उसके ऑप्शन में भी तो और आएगा, तो इस तरीके से कितने बन गए हमारे तीस नंबर के बन गए। तो चालीस नंबर का तो इस तरीके से डिजाइन होता है, दस पांच पांच और पंद्रह नंबर कुछ चालीस नंबर का। तो आगे मैं और भी डिटेल में डिस्कस कर लूंगा कि भैया एक्चुअल में प्रैक्टिकल पढ़ना क्या है, हमें कौन से सब्जेक्ट को हमें प्रैक्टिकल पढ़ना है एफए के अंदर, क्योंकि किसी बच्चे को नहीं पता होता कि क्या पढ़ना है नहीं पढ़ना, बस सिलेबस देखते हैं, सिलेबस में खो जाते हैं। तो मैं पहले अभी यूनिट वाइज आपसे डिस्कस कर लेता हूं।
Sir unit wise unit number आपका थर्ड आ जाता है। थर्ड यूनिट में दो चैप्टर रखे गए हैं, इन दोनों चैप्टर आपका कितने नंबर का है सर? 20 नंबर का है। एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट है और एक आपका नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। आप सभी बच्चे जो अभी ट्वेल्थ पास आउट हुए हैं उन्होंने नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन पहले कभी नहीं पढ़ा हुआ है। हाँ, अदर स्टेट वालों ने पढ़ा होगा non profit organisation, no doubt, तो उनके लिए तो बिल्कुल न्यू चैप्टर है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। हाँ, एफ ए financial accounting जो है, एफ एस जो financial accounting है वो आपने ग्यारहवीं क्लास के अंदर पढ़ा हुआ है सर, वही trading account, profit and loss और बैलेंस शीट उसी के जैसा है, लेकिन यहाँ पे एडजस्टमेंट बहुत बढ़ जाता है। एडजस्टमेंट वहाँ पे तो बहुत छोटे छोटे एडजस्टमेंट थे, उसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे एडजस्टमेंट बढ़ जाते हैं। तो ये यूनिट नंबर हमारा क्या होने वाला है, टू होने वाला है, थ्री होने वाला है। पहला यूनिट फिर से रिपीट कर दूं, पूरा का पूरा थ्योरी है वो ग्यारहवीं वाला। दूसरे यूनिट में एक चैप्टर प्रैक्टिकल, दो चैप्टर प्रैक्टिकल है, इन्वेंट्री और डेप्रिसिएशन। तीसरे यूनिट में ये दोनों चैप्टर प्रैक्टिकल हमारे हैं। इसके बाद आ जाते हैं सर हमारा unit number four. Sir unit number four में क्या है एफए के अंदर? सर यूनिट नंबर फोर सबसे महंगा यूनिट, दैट इज आपका कितने नंबर का, 25 नंबर का ये आने वाला है। सर इसमें क्या है, आपका इनलैंड ब्रांच है, इंडियन ब्रांच, ब्रांच क्या होता है नहीं होता है, इसके साथ साथ डिपार्टमेंटल भी इसी के अंदर इंक्लूडेड है, मैंने लिखा नहीं, ब्रांच एंड डिपार्टमेंटल है बेसिकली। तो एक तो ये हो गया हमारा, दूसरा हो गया अकाउंटिंग फॉर लीज, ये भी प्रैक्टिकल है और ये भी प्रैक्टिकल है, दोनों प्रैक्टिकल है, दोनों में से क्वेश्चंस आते हैं, 25 नंबर का वेटेज रखेगा। ये यूनिट नंबर क्या था हमारा सर, चार यूनिट था, ठीक है ना। अब इसके बाद आ जाता है यूनिट नंबर पांच, जो कि हमारा टोटली थ्योरेटिकल रहता है और कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करता है कि वो प्रोजेक्ट करते हैं, कैसे करते हैं, नहीं करते हैं। बाकी इसके अंदर क्या पूछा जाता है, आपका कंप्यूटराइज अकाउंटिंग सिस्टम है, ये बीस नंबर का है। तो कंप्यूटराइज अकाउंटिंग सिस्टम क्या होता है, कंप्यूटराइज अकाउंटिंग सिस्टम कैसे यूज होगा, अकाउंटिंग में कैसे यूज होगा, आप लेजर कैसे क्रिएट करेंगे टैली में, वाउचिंग कैसे करेंगे, ट्रायल बैलेंस कैसे चेक करेंगे, ये एंड ऑल ऑल इन सब चीजों पे पूछा जाएगा। तो बेसिकली जो बच्चे ट्वेल्थ के बाद फ्री रहते हैं, उन्होंने अगर किसी बच्चे ने भी बेसिक कोर्स टैली वैली करा होगा तो उनके लिए ये बहुत आसान हो जाना है ये चैप्टर, ठीक है। तो आपके पांच यूनिट, पांचों यूनिट होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा। फिर से मैं एक बार डिस्कस कर देता हूं सर, पांच यूनिट मैंने पूरा डिटेल बताया। पहला है हमारा ये इलेवेंथ वाला पार्ट है। दूसरे चैप्टर, दूसरे यूनिट के अंदर हमारे मात्र दो चैप्टर प्रैक्टिकल है, बाकी थ्योरी है, एक डेप्रीशिएशन, एक इन्वेंट्री वैल्यूएशन। तीसरे यूनिट में आपके दोनों चैप्टर प्रैक्टिकल है, FA financial accounting, financial statement और आपका नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। चौथे में भी आपके तीनों चैप्टर प्रैक्टिकल है, लीज भी आपका प्रैक्टिकल ही है और आगे डिपार्टमेंटल और लीज भी, और कंप्यूटराइज अकाउंटिंग ये पूरा थ्योरेटिकल है। तो सर हमारा पेपर अगर मैं डिजाइन करूं तो पेपर में लगभग लगभग आपका 30 से 35 नंबर की थ्योरी आने वाली है। पेपर कितने नंबर का आएगा सर? पूरे 90 मार्क्स का आपका पेपर आता है। इसका 90, आ, मैंने 90% लिख दिया, 90 नंबर का देते हैं और 10 नंबर का इंटरनल असेसमेंट होगा।
चाहे बच्चा sol का हो, चाहे बच्चा रेगुलर कॉलेज का हो, चाहे बच्चा एनसी वेब का हो, चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो, सिलेबस एग्जैक्टली सेम है। क्वेश्चन पेपर दोनों के अलग आएंगे, डिफरेंट लेवल के आ सकते हैं। ऐसा कभी भी मत सोचना कि भैया ऑनर्स वालों का सिलेबस ज्यादा होगा, प्रोग्राम का कम होगा, बिल्कुल भी नहीं ऐसा रखा गया, बिल्कुल सेम है। वो आप वेबसाइट पे भी जाके चेक कर सकते हैं। तो होपफुली आपको इस वीडियो से हेल्प मिला होगा। एफए का हमने आज देखा कि फाइनेंशियल अकाउंट में यूनिट वाइज क्या वेटेज है और क्या है। अगली क्लास के अंदर हम मिलेंगे, जिसके अंदर हम क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं बहुत जल्दी। और क्योंकि अगस्त में आपके एडमिशन और जो बच्चे लेना चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि आपका दिसंबर में एग्जाम है और आपका सिलेबस मैं अक्टूबर एंड या नवंबर स्टार्टिंग में खत्म कर दूं, ताकि एक महीने तक आपके सारे टेस्ट सीरीज चलते जाएं, ठीक है ना। इसके लिए बुक्स वगैरह भी मैं बता दूं तो बुक्स दो तीन बुक है जो मार्केट में अवेलेबल होता है, कॉलेज वाइज लगाते हैं। एक सबसे जो पॉपुलर बुक चलता है जे आर मोंगा, नंबर दो पे चलता है हमारा बी के गोयल, बी के गोयल। और जो टेन ईयर लिया जाता है इसके पास्ट ईयर प्रैक्टिस के लिए टेन ईयर, जो कि इस टेन ईयर को मैं ही पूरा सिस्टमेटिक मैनेज करता हूं, और वो टेन ईयर होता है हमारा शिवदास का। नियर बाय शॉप पे मिलना स्टार्ट हो जाएगा, अभी तो नहीं, जैसे जैसे मैं बताता जाऊंगा इन्फॉर्मेशन। तो ये बुक रहने वाला है हमारा सारा एफए। इसी तरीके से मैं बिजनेस लॉ के लिए, इकोनॉमिक्स के लिए और जितने सब्जेक्ट्स है उसके लिए आपको वेटेज बता दूंगा, ताकि आप एक स्ट्रेटेजी वाइज कर सकते हैं इन सारी चीजों को। थैंक यू सो मच। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और उनको बेनिफिट मिलने वाला है इन सभी चीजों से।